उमीद तो अभी यही है कि वादे पूरे करेंगे बाकी आगे देखा गया लगता है इस बार चेर मैनी के बाद आप विधाई कि आप लोग लड़वा देगे वो लड़ेंगे आप लड़वा देगे अगर अपने आध्यासपट पर बैठा दिया उन्हें तो क्या उमीद करते कि अगोब विकास में लग रहाएंगे वह कि दिया जाती है वमनावय केंड़ लिए नहीं लगग रहे फारिधम 65 इन दूसरे चुनावह मदान पे हैं तो 59 में से कोई और डूसरा नहीं नहीं जारा रहे था उखराओ उतर पार इसी वायरत है पर 20 अब कुछ बिकास ही नहीं है, हिंदू, मुस्लिम हो दोजगार के नाम के यहां भाट पर बोट नहीं है, अब जन्ता सतर हो गई है, समझ चुकी है, जब पहले से वो बिकास किया है, तो जन्ता ने उम्मीद समझा कि हमारे विकास होगा सुमेरपुर का, इसलिए भारी मतो सोन इसलिए तो बोल ला है है, क्या लगता है आपको जो वादे किये गए थे, चुनावी दौरान तो क्या पूरे कर पाएंगे, उम्मीद तो देख रहा है, करेंगे, केंदर उनकी, राज उनका, सब कुछ उनका, हम भी उनके, बिलकुल है, आम तो ग्राउंड रिपोर्टेंग, आम गोधी मीडिया के बाद, नमस्कार, आप देख रहे हैं, संगम टिवी मैं हूँ, आपके साथ, आजे परिजबति, देखा लगतार हमारे दौरा, प्रतेक प कर लिया है, तमाम देखे जा रहे थी, यहां से नगर सुमेरपूर से 40 प्रत्यासियों के द्वारा किस्मत अजमाने का कार किया जा रहा था, यनि कि 40 प्रत्यासी लगतार प्रियास कर रहे थे, एक दूसरे को पछाड लगाने की, और पछाड लगाते हुए सुमेरपूर की जनता ने अच्छे मतों से उन्हें विजयी बनाया है, क्या कारण है कहीं न कहीं एक कारण यह भी सामने आ रहा है कि यो धिरन्द सीवर है, यूवा प्रत्यासी है, इसी लेकर कि यहां पर उन्हें चुना गया है, या फिर उनके कुछ जो घुसना पत्र के सुमेरपूर की जनता ने आजनता ने साथ कुछ सुमेरपूर के लोग हैं, इनसे कारण रहा है, बॉडप्यों से विजया हासिल की है ख्यासा Saeric, कि अजी से निकलने वाला है, क्योंकि उनका बोड बैंक अच्छा समझ में आ रहा है, खिलाल leaked recipe तरीके से था लगातार जो है लोगों ने आशिरवाद दिया और उन्हें अध्यचपत पर बैठा दिया है इनसे बातचीत करेंगे क्या इनकी सोंचे किस प्रकार से है जो है नगर का विकास चाहिते हैं किस प्रकार से और धिरने सिवारे इनकी उमीदों पर खरा उतर भारी मतों से विजई बना करके जो है अध्यचपत पर बैठाया गया है धिरने सिवारे जी को उनसे क्या आप एच्छा रखते हैं आप किस प्रकार से नगर का विकास उनसे ही उमीद है कि वो नगर का अच्छी तर विकास करा है पहले तो समझ से अमिन पानी की उसकी उसको देखा गया था तमाम पिरत्यासी थे अपने अपने आपने एंठली दो है प्रदूस की थे तो क्या लगता है कि नह slap लाल गवे कि यह अगे आ गो लिदवी तो क्या? बिल्कुल और भी यह साथ में हैं युगा युवी हैं इनसे बाचीत करें क्या नाम हुगा राजिनरायन मिस्रा हां से हम किस वाड से वाड नंबर 6 है वाड नंबर 6 पंद्रा सोला का चाहिते हैं विकास सोला में नाला बन जाए और इसके बाद पाइपलाइन की भी उस्ता हो नहीं बना हुआ है दूसरा नंबर जो पाइपलाइन की भी अखती होनी से यह मला पाइपलाइन जो है कहीं भी छे नहीं है पानी संकट है तो यह हम चाहिते हैं क्या उम्मीद की जा रही है कि जो नया चेहरा आप लोगों ने चुना है जो युवा प्रत्यासी थे दिरियन जो है सुमेरपुर की जनता ने आसिरवाद दिया है कहीं न कहीं भारी मतों से जिताने का यही कारण है कि वो युवा प्रत्यासी थे और जो है आज अध्याशपद पर काबिज हो चुके हैं कहीं न कहीं उम्मीद की जाती है कि जो उन्होंने वादे किये थे चुनावी समर तो क्या पूरे कर पाएंगे उमीद तो देख रहेंगे अब देखो क्या कर रहा है यह नहीं कि उमीद है सभी को कि हाँ जो इनके द्वारा वादी किये गए तो कहीं न कहीं करेंगे अच्छे बताईए कि 49 पर तासी यहां पर जो चुनाव मदान पर थे तो क्या 49 में से कोई और दूसरे जए नहीं नजरा रहा था जो वादे किये जा रहा था थे क्या अकरा उतर पाई इन की अ में पर अधे जरत लिख रहे थी लिकास कणीं के और धी। जब चेर्माइन भी नहीं थे जब भी विकास किया है। जैसे हिंदुस्तान के बागल में एक रोट बनवाया हूँ हमारे खेते। अमसुया बाबाजी में नल लगवाया है उन्होंने आपने खुद के पैसे थे। और काफी विकास किया है। इनकी वो चेर्मन नहीं थे तब भी जो है कहीं न कहीं उनके विकास के ऐसे जो है आपको देखने मिले की लगतार जो है उनकी राय यही थी कि सुमेरपूर अच्छा से अच्छा हो और लगतार अपने पैसे सी विकास करना चाहिए थे बिल्कुल देखा बहिया हैं जरा इनसे बाचीत करेंगे बहर से हैं आप चलिए कोई बाद नहीं यह बहिया हैं इनसे बाचीत करेंगे क्या नाम हुआ श्रीव प्रकास गुपता किस वाड़ से आप बाद नमर अठारा देखा जारा भारी मतों से धिरिंद सिवरे जी को जो ह विजई चिया है यहां समेरपूर की जनता ने और अज़जपत पर बठा दिया है क्या उम्मीद करते हैं आप उनसे यह उम्मीद हम यह करते हैं कि जो बाद नमर अठारा में नाला है जो अभी एक साल पहले लाखोर हर घर में लाखोर रुपए का नुस्कान हुआ है एडि बाद नमर पंदरा में जो होता है वो समय अब नगर पंचायद से हम बुचारश करेंगे दिरू भाईया से की एडियम साफ भी कह एक साल में यह सीजन तो चला गया है बार इसका अब भाई उम्मीद करते हैं कि वो नाला के हमाना नाला तो काफी पुराना था दस्यों वर् और पहले इतनी वार Hill हुई नहीं है पिछली साल इतनी भायनक वारिस हुई थी कि दो घंटे वारिस अगर हो जाती है बार्ट नमॉर 18 और बार नम्र 15 में घरों में आदमी कर पूरे घड डूब जाते है इतना बारिस होता है तो वस एक समिस्या है बार नमर 18 की हो, कि वो न इसको चोड़ा होना चाहिए, एक रेल्वे किरासिंग के आजो बायानेक जाम लगता उसको बढ़ना चाहिए, ओवर विरेज बना चाहिए, और हर जगह, जो सरकार सियोजना आती है, कि हर जगह नाली पक्की होने चाहिए, और रोड होने चाहिए, खंबे होने चाहिए, विकास होगा इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि चुनावी उन्हों, जितने से पहले काफी है जैसे और प्स estádmi तो जब पहले से वो विकास की है तो जनता ने उम्मीद समझा कि हमारे विकास होगा सुमेरपुर का इसलिए भारी मतो सोने विजय बनाया अब बस उम्मीद ही रखती है उम्मीद अब जनता से वादे की है अगर बार पूर करेंगे तो आंगे चल के वह अंगला भी चुनाओ जैसा की आंगे चल के विधाइक के लिए अफसने कि मिला कि लड़ेंगे जब इस बार जनता के वादे नहीं पूरी काएंगे तो बिधाइक की कहा से जीट जाएंगे तो कि लगता है इस बार जो है, चेर मैनी के बार यहाद आप लोगे लड़वा देगे उनको उमीद यह वो लड़ेंगे आप लड़वा देंगे अगर वादे की है जो जनता के बीच में पूरे की है तो हम लोग खुद कराएंगे क्योंकि यहां बादपा कोई नजन नहीं है कोच बिकास नहीं है बादपा बिकास के नाम के बिलकुल दूर है यह तो हिंदू-MUSLIM हिंदू-MUSLIM तो क्या लगता यही कारण है आज सुम्पर से भाजपा के हारने को? बिल्कुल वोग इतने बहुत मिल गए है तो वो सिद्दाद ददा के बज़े से बन गया है इस बाज सुम्पर के जनते ने तैकल लिया था कि इस बाजपा को बाजपा को हटाना हा थो हटाना है पर्सनल बिवार था तो इनका 1631 वोट मिल गए जो भाजपा प्रिट्यासी थे उनके पर्सनल बिवार एक वक्तिक चेहरे पर जो इतना बंदाद हुआ बिल्कुल बिल्कुल माकी यहां से भाजपा जो सफायक करना होगी तो कर देंगे आप केंदर में सरकार आँ और आपके पिरदेश में सरकार एपर इसमाद कई एडियरे कीसि नहीं है हिंदू-मुस्ल वोट्हुस्यकर के नावर 5 रहतगा है इस आप जफार्याथ नहीं गयंजगा समच ऐई मैंद हूद Phew पहले पार्ग नहीं जबाट पर सरकार अब पार्ग तब बनाएं तो कुछ न कुछ तो आप करेगी, अब 500 का सिलिंदर, गेरा सो में दे रही है तो कुछ न कुछ तो विकास करेगी, सरकार खिलाब बोलेंगे आपको ओपर कारवाई हो, आरे खूब हो जा क्या है क्या है, हमन सच्चाई पर आए पर हम चलते हैं रात में पुलिस वाले आ जाएंगे उठा ले जाएंगे ले जाएंगे कोट तो है इनका दावा आए कि सरकार के दोरा जो विकास के दावे कि जाते हैं सारे खोख लें यहां पर विकास नहीं हुआ लगतार हम देखते हैं जो है आगवारों में बिग्यापन दिए जाता है कि सरकार ने इतनी कि जो है फिल्कुल आज़ा लेकिन नहीं अ पहले हुए हम तो निस्पच से दिखाते हैं क्यों हो चलिए ठीक है देखा आपने युगत है जो इनकी जो सोच थी जो इनकी अंदर एक भडास थी वो निकाली कहीं न कहीं जो इन्होंने और जो सुमेरपूर के जो आध्याच की बात करें जो नया चेहरा यहां की जंते न जो उन्हें चुना है कहीं न कहीं उनसे एक करेंगे सुमेरपूर यही एक बड़ी उमीद ले करके जो है उन्हें विजाई किया गया है यह विजाई करके जो है अज़त पर बठाया गया आप देखने वाली बात होगी आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादर से ज पर भी फॉलू कर सकते हैं